यदि आपके ऊपर कोई झूठा केस कर दे, यानी आप पर झूठा आरोप लगा दे, आपके पास सभी कागजात हैं या आप अपने जगह पर सही हैं, कोई भी मामले में झूठा केस जो है कोई भी कर सकता है, इसलिए कि आप पर आरोप है, यानी जो है आरोप लगा दिया गया। लेकिन आरोप क्या होता है कि लगाना और आरोप साबित होना दोनों अलग अलग बातें हैं। ठीक है, किसी पे आरोप आप लगा दिए, ठीक है, मान लेते हैं किसी के ऊपर एफआईआर ही दर्ज कराते हैं, आरोप लगा देते हैं, लेकिन वो आरोप साबित नहीं हुआ, तो इसका मतलब यही होता है कि आपने झूठा केस किया। तो बहुत सारे लोगों के पास जो है, जिस sale deed है, gift deed है या release deed हो, ये सभी प्रकार के डीड जो है वो मौजूद हैं। अब है कि ये जो सभी दस्तावेज हैं ये हो सकते हैं कि नकली हो और ये हो सकते हैं कि असली हो। ठीक है, ठीक है, बहुत लोग पुराना दस्तावेज निकालते हैं और ये बताते हैं कि आपका जमीन का जो है मेरे पास जो है ये डीड है, अभी भी रजिस्ट्री है, आप देखते हैं उसको, ठीक है, और आपके ऊपर केस भी कर दिया जाता है, लेकिन जमीन उनके पास आज भी नहीं है, वो जमीन नहीं लिए हैं, लेकिन सिर्फ क्या कर रहे हैं, दावा पेश कर रहे हैं। देखें, sale deed कब तैयार किया जाता है? sale deed जो तैयार किया जाता है जब एक आप अगर किसी भी प्रॉपर्टी को खरीदते हैं, संपत्ति को खरीदते हैं, तो एक बीच में जो है, है ना, यानी आप मान लेते हैं ठीक है एग्रीमेंट करवाते हैं या एग्रीमेंट नहीं करवाते हैं, एग्रीमेंट का मतलब कुछ और होता है, करवाना चाहिए, लेकिन नहीं भी कराते हैं तो भी जो है ये sale deed तैयार होता है। Sale deed तैयार हो गया। अब इस sale deed जो है यहाँ पर, इस sale deed का काम क्या होता है? ये होता है कि ये ऐसा दस्तावेज तैयार हो गया जिससे आप संपत्ति के ऑनर हो गए, मतलब आपके पास संपत्ति का टाइटल चला आया है। ठीक है, अब है कि इसको आपको प्रमाणित करना होता है इसका म्यूटेशन करा के, और प्रमाणित करने का मतलब ये हुआ कि ये sale deed जो किया गया इसमें किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं है, इसको जो बेचा है, ठीक है, इस प्रॉपर्टी को जो बेचा है उस विक्रेता और विक्रेता के परिवार में भी किसी प्रकार का दिक्कत नहीं है। समझने का प्रयास करेंगे, यानी जो संपत्ति बेचा है उसके परिवार में या कोई अन्य व्यक्ति के द्वारा किसी प्रकार का कोई आपत्ति नहीं है, तो sale deed का म्यूटेशन होने के बाद आप जो है सरकार को टैक्स दे सकते हैं, है ना, सरकार को आप टैक्स जो है वो दे सकते हैं। अब सवाल उठता है कि gift deed का क्या होता है। देखिए, gift deed भी तैयार होता है। मान लेते हैं आप दान कर रहे हैं, आप दान पत्र, दान पत्र आप बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो दान अगर किसी को करेंगे ना, तो वो आप जो है अपनी प्रॉपर्टी दान कर दिए। मान लेते हैं किसी भी कोई संस्थान को दान दान करते हैं लोग, मंदिर को करते हैं, या ग्रामीण विकास में अगर कोई भी मान लेते हैं कि पंचायत स्तर पे कोई भी निर्माण हो रहा होगा, कोई भी कार्यालय का निर्माण हो रहा होगा, आपको इच्छा है कि दान करें, ठीक है, तो कर सकते हैं, बहुत लोग करते हैं इसको। तो ये होता है दान में। आप ऐसा नहीं किसी एक दूसरे व्यक्ति को आप जमीन दे रहे हैं तो, तो फिर उसका प्रोसेस अलग होता है, उसमें सरकार का टैक्स होता है, तो लोग यहाँ पर दान करके टैक्स ही बचा लेंगे, फिर और सरकार को कोई बेनिफिट ही नहीं होगा। तो इसलिए दान जो होगा होता है उसमें बहुत सारे कंडीशन होते हैं। अब उसके बाद release deed भी होता है। अब मान लेते हैं इसका, इसको बोलते हैं हक जो है त्याग पत्र, ठीक है, जैसे ये दान पत्र हो गया, gift deed हो गया। अब ये जो होता है वो होता है हक त्याग पत्र, है ना, इसको ये होता है release deed. अब ये जो तैयार होता है कब होता है? ये तैयार होता है अगर कोई भी व्यक्ति अपना हक जो है वो त्याग करना चाहे। मान लेते हैं कोई परिवार में बेटी है, बहन है, वो चाहती है कि हमको अपने पिता के संपत्ति में कोई भी अधिकार नहीं चाहिए, तो वो क्या करेगी कि हक जो है त्याग पत्र वो तैयार करवाएगी। और यानी हक त्याग पत्र जो होगा आपके लिए एक सबूत होगा कि भविष्य में अगर वो दोबारा हक लेना भी चाहे तो नहीं ले सकती है, इसलिए कि कानूनी तरीके से उन्होंने अपना जो हक है वो त्याग कर दिया है। और कानूनी तरीके से अगर उन्होंने अपना हक त्याग कर दिया तो फिर दोबारा उनको जो है उस संपत्ति पर अधिकार पाने का जो है कोई हक नहीं है। तो ये जो प्रक्रिया है इन सभी का दस जो है, कोई व्यक्ति इसका दस्तावेज जो है वो नकली दस्तावेज अगर ले आए, ठीक है, और झूठा केस कर दे तो पॉसिबल है कि नहीं है? बिल्कुल है। देखिए केस कर सकता है, लेकिन कोई भी दस्तावेज, हम कहते हैं कि असली दस्तावेज क्यों ना हो, असली अगर भी है, असली भी है, लेकिन वो दस्तावेज तो तैयार हुआ, लेकिन जो एक तरह सरकारी कार्यालय है, है ना, सरकारी जो ऑफिस है, कार्यालय है यहाँ पर, तो उसमें अगर नकल मौजूद नहीं है, मान लेते हैं उसका कोई जानकारी मौजूद नहीं है, डीड तैयार हो गया, डीड का जो है आज तक ये डीड तैयार हुए कह रहा है कि तीस साल हो गया है ना, इसका आज तक म्यूटेशन कायम नहीं हुआ, नकल मौजूद नहीं है, है ना, नकल मौजूद जो है वो नहीं है, तो वो दस्तावेज तो जाली हो गया। अगर कोई करता है तो झूठा केस करता है ना। तो सबसे पहला काम तो आपको यही करना है कि अगर कोई भी व्यक्ति गलत दस्तावेज दिखाकर दावा पेश करता है, वो किसी भी कोर्ट में चले जाए, तो आप उसका नकल निकालने का प्रयास करें कि क्या वो जो है वहां पर उसका नकल मौजूद है कि नहीं है। अब ये नकल मिलेगा कहां?
देखें, हर जो राज्य, जो जिस राज्य से आप बिलोंग करते हैं, हर राज्य का जो अपना जिला है, है ना, तो जिला में एक कार्यालय होगा, वो होता है निबंधन कार्यालय। निबंधन कार्यालय, है ना। अब निबंधन कार्यालय में क्या करना है कि आपको आ, जो नकल प्राप्त करना है जिस क्षेत्र का, ये जिला निबंधन कार्यालय में आपको जाना है। हो सकता है कि आपके अनुमंडल में भी निबंधन कार्यालय हो, लेकिन सारा इंफॉर्मेशन जो है अनु आपका जो अनुमंडल में है अगर मौजूद नहीं है तो जिला में जरूर मौजूद होगा। तो आपको जिला निबंधन तो आपको जिला निबंधन कार्यालय में जाना है, जहां पर कि डीड को तैयार किया जाता है, जहां पर आपका डीड का रजिस्ट्रेशन होता है। ठीक है, जो जिस जिला से आप बिलोंग करते हैं वहां जाएंगे और वहां पर आवेदन करके जो है आप अपना नकल प्राप्त कर सकते हैं। वहां आवेदन करेंगे, नकल प्राप्त हो जाएगा। लेकिन अगर नकल वहां नहीं निकला, बोला नहीं ये तो नकल है ही नहीं है, मौजूद ही नहीं है, तब जब मौजूद ही नहीं है तो इसका मतलब है ये दस्तावेज जो व्यक्ति तैयार किया है वो जाली दस्तावेज है। मतलब कोर्ट से जो है, कोर्ट ठीक है, मामला कोर्ट में चला गया, लेकिन कोर्ट में भी आपको ये प्रूफ करके देना पड़ेगा। ये जो भी करना है आपको करना है, और आपको क-, अगर आप बताएंगे आप अपने वकील को तभी तो वो उस पर एक्शन लेंगे। आप उसकी जानकारी देंगे, उसका इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे। अगर वो इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है, वो अवेलेबल ही नहीं, कोई दस्तावेज अवेलेबल नहीं है, मान लेते हैं कोई sale deed लेकर आया, कोई gift deed लेकर आया और गिफ्ट कभी हुआ ही नहीं है, है ना। पहले के समय में तो आज ये जो स्टैंप है, जो एक तरह से सादा जो कागज होता था, है ना, उस पे भी gift deed जो है तैयार हो जाता था। तो gift deed तैयार कर दिया गया, उसका जो भी कॉस्ट है वो कॉस्ट जाता है, उसके बाद उसका भी रजिस्ट्रेशन होता। लेकिन अगर इसका नकल मौजूद नहीं है, ठीक है, तो वो जाली है, और अगर केस कोई करता है तो वो झूठा केस है, उसको आप साबित कर सकते हैं किसी भी मामले में। release deed है, अब कोई हक त्याग करने की बात कर रहा है कि नहीं, ये तो हमको पहले ही सारा संपत्ति हमको मेरे बेटे को दे दिए थे। किसी तरह का कोई अगर विल ही लेकर, वसीयत लेकर चले आए, है ना, वसीयत लेकर कोई आ सकता है। तो देखिए वसीयत में, वसीयत जो है दोनों दो तरह का होता है। एक होता है कि इसको रजिस्टर कराया गया, एक होता है कि नहीं कराया गया। अगर नहीं कराया गया और अब आप दावा पेश करेंगे रजिस्टर नहीं कराया गया है, और जब मामला कोर्ट में चला जाएगा तो उसका मान्यता नहीं होगा। अब कौन क्या व्यक्ति है, हो सकता है कि गलत तरीके से जाली कागज बना के रखा, कोई रखा हुआ होगा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो वसीयत जो है यहाँ पर भी रजिस्टर कराना जरूरी है ताकि इससे पता चल सके कि ये हुआ है। अगर वो नहीं हुआ तो इसका मतलब है कि वो जाली है। तो इस तरह का जो समस्या है उत्पन्न आपके साथ भी हो सकता है कि आपको कोई जाली दस्तावेज दिखाकर बोले कि मेरी जमीन है, मुझसे खरीद लीजिए, तो आप उसका सही तरीके से जांच पड़ताल जरूर कर लें। ठीक है, आपको जो जमीन का विक्रेता होता है वो गलत का विक्रेता होता है वो गलत तरह का दस्तावेज दिखा देता है। आपको लगता है कि संपत्ति का मालिक यही है, आप वेरीफाई करते हैं तो हर चीज जो है मिल भी जाता है, हो सकता है, लेकिन फिर भी आपको जो है ग्राउंड में जाकर वो सारा कुछ का जानकारी जरूर प्राप्त कर लेना चाहिए। ठीक है, आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में।